हमें देखना होगा मलीपूर जल लहा था लगा तार एक साल से ज्यादा मलीपूर जल लहा है आज भी जल लहा है पिछले चुनाओं में उन्नीस तारीक के जो चुना हुआ उसमें बोटिंग मसीन वहां के लोगों ने तोड़ी केवल इस भजे से कि मोधी जी यहां पे नहीं जाये हैं 400पार का मतलब एक ज जो है अपकी जो सिलंडर जो हम लोगो हजारब्लों का लेते हैं यह Apple करहें विफ्Braux 1000 पर होगा पैर टोल 400 पार कर देंगे अरहर की दाल 400 पार कर देंगे इनका 400 पार का नारा सिर्फ इसलिए है यह 400 पार का मतलब जंता सीधे सीधे समझ ले यह जित्ते खादान समान है इनको 400 पार करने जा रहे हैं यह मेरट के प्रित्यासी हो अरुल गोविल खुले आम यह बात करते हैं कि 400 लाईए दोतियाई बहुमत दीजिए हम इस देश के समिधान को बदलेंगे अब वो बाबा साहब के समिधान को बदले की बात कहते हैं भाजपा के प्रत्यासिय लगातार 400 पार करना दे रहो इसलिए दे रहे कि समिधान को खतम करेंगे देश की जरूरत है वकीलों की जरूरत है मजदूरों की जरूरत है किसानों की जरूरत है इंडिया गट बंधन चुकि चाहें अयुद्या के संसादो लल्लू सिंग या मेरट के प्रित्यासी हो अरुल गोविल खुले आम ये बात करते हैं कि 400 लाईये दोतियाई बहुमत दीजिए हम इस देश के समिधान को बदलेंगे और वो बाबा साब के समिधान को बदले की बात कहते हैं इसलिए देश की जनता को सोचना पड़ेगा, महनत का जनता को सोचना पड़ेगा, कि देश का दिया हुआ संविधान, और खास कर हम वकील अदिवक्ताओं के लिए, केवल बाबा साब के संविधान की वज़े से हम लोगों को काला कोट मिला है, हम वकालत करते हैं, और वो टीटे हार है, अगर चार सो पार का मतलब है, ये जो है अपकी जो सिलेंडर, जो हम लोग हजार रुपाय का लेते हैं, ये दो हजार रुपाय का बेचेंगे, कड़वा तेल चार सो पार होगा, पर टोल चार सो पार कर देंगे, अरहर की दाल चार सो पार कर देंगे, इनका चा चार सो पार का मतलब जटब सीदे सीदे समझझ ले यह जिट्ते खादान समान है अनको 400 पार करने जा रहे हैं इसलिए देश की जंता इनने पूरपसे पच्ची मुद्तर से दख्षिन तक पूरा मन बना लिया है, कि इनके मिशन को नेश्टा नबूत करना है, इनने भारी भारी भावत से हरा करकरना जैनको यहां से भगाना है, क्योंकि जिस तरीके से घेश की अर्थवस्ता को इनों ने तोड़ा, देश की अत्वस्ता खराब कर दी टनों के हिसाब से इन्हों ने सोने को गिर्मी रख दिया सोना हमारा गाइब कर दिया रिजर वैंग की जमापूजी ये खा गए एलेक्टरॉल बांड के मामले में जैसा कि सब को मालूम है प्रत्र एलेक्टरोल बांड ये पूरा खा गए है और इन्होंने एक धंदा बनाया है चंदा दो और धंदा लो ये चंदा लेते हैं और धंदा देते हैं चाइना घुसा आया अरुनाचल में इनकी बोलती बंद है घिग्गी बंद है सोनम बांग्चू 21 दिन धरने पर बैठे रहे इनकी घिग्गी बंद गई इन्होंने लद्दाक के अंदर इंटरनेट से वाय बंद करा दी इंटरनेट वहाँ पर धुस्त कर दिया सोनम बांचू से इन्होंने बात नहीं की हमारे देश के अंदर जिस तरीके से माहिलाओं को ओलम्पिक पदक बिजेचाओं के को जिस तरीके से मोला स्टेशन किया गया इनके एक सांसत के द्वारा उस मामले में माननी नरेंद मोदी जी की कोई आवाज तक नहीं उठी ऐसी इस्तितियों में हमें देखना होगा मनीपूर जल रहा था लगा तार एक साल से जादा मनीपूर जल रहा है आज भी जल रहा है पिछले चुनाओं में उन्नीस तारीक के जो चुना हुआ उसमें बोटिंग मसीन वहां के लोगों ने तोड़ी केवल इस भज़े से कि मोदी जी यहां पे नहीं आए है इन इस्तितियों में हमें देखना होगा चारो तरफ कहीं ना कहीं अब जिस तरफ जाएंगे तरही तरही अची है और मोदी जी के खिलाब पूरी देश की जनता का एक आकरोस है चुकि मोदी जी जो कर सकते थे देश को जितना गोड सकते थे उन्होंने गोड दिया नेस्ता नबूत कर दिया है इस देश को बनाने में कम से कम हमें 50 साल और लगेंगे जिस तरीके से इन्होंने अर्थ विवस्ता को कमजोर किया तो ये मेरे साथ थे इनका पूरा समर्थन है केवल अधिवक्ताओं संग के लिए नहीं केवल पुरी देश को बचाने के लिए बेरोजगारी महंगाई गरीबों सबकी वंचितों के आवाज आप लोग बनते भी हैं लगातार